दिखने में तो पड़े लिखे लगते हो फिर जेल में क्यों हो बहुत बड़ी राम कानी है बाई बताऊंगा तो टाइम बरबाद होगा अब यहां हम कौन सा बड़ा काम कर सकते हैं सर जो टाइम वेस्ट होगा टाइम पास के लिए ही बता दो सर वैसे तो सारे बच्चे अपना दिल खेल कुद में लगाया करते हैं और मेरे बेटे ने मेरी बातों को दिल से लगा लिया तो ऐसी खुंसी बात उससे कह दी सर मेरे बेटा क्या हो गया आजा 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 मेरे पास आजा अब ही अगर इस्माइल कर दूना तो दस लड़किया गया लगाए बहुत बद्बू आरे तेरे मूंसे अब सबको जोक सुनाना बं कीजिए और बच्चे को संभालिए जो पापा की पास जो चुपो जा रोते नहीं बेटा चुपो जा चुपो जा मेरा बेटा मेरा लाज तूद्बेस बदले बद्बू आ रहे होगी उसे तेक ले मुझ पर पंच मार रहा है यह तु इसके गाल जो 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 इसको भी और मर यह तो हसने लग जया ओ मेरा बेटा मेरा बेच्चा यह ऐसा वैसा समझ रखा है जब भी रोए ना तो मेरे पास लेकर आजा अजी सुनिये देखिए कुछ कहा नहीं रहा है नहीं खारा है रो रहा है लाओ मुझे देदो मुझे दूदो अब देखो तो टीवी देखो टीवी देखो देखो पार चल रही है अब सुनिया जी इसने फिर सरहना शुरू कर दिया कहा है ना इसकी चिंता तुम मुझ पर छोड़ दो आजा यह आटो वार एंकल है इनको मारो तो जरा अपने बच्चे को समाल लो नहीं तो तुम्हारे लिए ही मुश्किल खड़ी करेगा वो रास्ता भटक गया है सर नजर रखनी चाहिए थी कितना पढ़े लिखे हो भाई है तेंद फेल हुँ जर डिगरी तो है नहीं तेरे पास और मुझे सला दे रहा है कि मार के भी देख लिया उसे है बंटी को क्यों मारा तुने मुझ क्यों बना रहा है अब कोई फाइदा नहीं चल हाथ मिकाल मार खाकर रोने की जगा तु Sebastian क्यूंग कर रह थे घंग嗎 मारने में में मज़ा मार खाने में में मज़ेंजा और मरो मारने में भी मज़ा और मार खाने में भी मज़ा ये क्या बाट हुई सर यह बश्पन में ऐसा है तू размभड oppress कि क्या करेगा उधर देखो तुम लोग स्टुडेंट्स हो या गुंडे हो जो बीज सड़क पर जगड़ा कर रहे हो आज के बाद अगर किसी भी जगड़े में तुम लोग नजर आये ना तो पीडी एक के तहट अंदर कर दूंगा समझ में आया इन दोनों ग्रूप के लड़कों के नंबर और अड्रेस सेपरेट नोट करके इन लोगों को छोड़ दो चलो जा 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 चलो सब लोग यह पार्टिसिपेट करने के लिए वहां कोई कबड़ी का खेल चल रहा था कौन से पढ़ाई कर रहा हूं तुम्हारी पढ़ाई लिखाई के लिए तुम्हारे गारजियन लाखों खर्च कर रहे हैं और तुम लापरवाह होकर जगड़े के मजे ले रहे हो जिस उमर में पता चले तुन्हें कितनी तकलीफ होगी उनको पता है सर मारने के लिए उन्होंने तो मुझे बच्पन से एंकरीच किया है इसी वक्त अपने पापा को फोन करके पुलिस टेशन आने के लिए को इसकी तो आदत हो गई है सर इसे अंदर डाल दीजे अकल आ जाईगी पापा सुनो कॉंस्टेबल सर इस लड़के को छोड़ दो और इसके बाप को शाम तक अंदर रखो बेटे की गलती की सजा बाप को मिले यह किस कानून में लिखा है सर अगर बच्चा रोए तो बगलवाले को मारे यह किस कानून में लिखा है सब कुछ बता दिया क्यों सर बस एक बार बिल्कुल भी नहीं लाइफ में जब कभी भी यह जगड़ा करेगा मैं हर बार तुम्हें ही अरेस्ट करूंगा तो यह है मामला सर आपका टाइम खराब था इसलिए आप इंस्पेक्टर की नजर में आ गए वो तो पहले से ही हीला हुआ है अगर हो सके तो अपना मुहला बदल लो अगर मेरी बात मानो तो आपको यह शहर ही बदल देना चाहिए अगर आप यह सोच रहें के टेंध फिल की सलाह क्यों मानू तो सेम प्लेस मिलेंगे फिर आगे की कहानी भी सुन लूंगा क्या हुआ कोई बुरा सपना देखा क्या हां जी मेरे बेटे के दुश्मन उने आपको जौन से मार दिया है ऐसा सपना देखा मुझे इसी बात का डर था कि एक नहीं दिन वो लोग मुझे जरूर मारेंगे पर सपना आया उन्होंने वजह नहीं बताई क्या हुआ हुआ है यह सही है यह उठो उठो अरे एक सीन दिखाता हूं उठो आधी रात को कौन सा सीन दिखाएंगे अरे रजनीकान का सीने उठो देखो तो अब मैं समझाता हूं कि हम लोग क्या करें हम अपने बेटे को गुंदों के पास में भेज़ देंगी और उनके बीच में अब पागल हो गए हैं क्या हम लोग उसके साथ हैं तो इतना उचल रहा है वो हम नहीं रहेंगे तो पता नहीं क्या करेगा पागल तुम हो गई हो अरे हम है इसली तो वो इतना उचलता रहता है ना जब वहां पर रहेगा और जगड़ा हुआ तो जगड़ा सट्ल करने के लिए मैं नहीं रहूंगा चोट लगी तो मधम लगाने के लिए उसकी मा यानि तुम नहीं होगी मा रोते हुए बच्चे को अगर रूसे रोते हु लोग इस गौवें नहीं आ सकते एक दूसरे को मारते काटते अतनी जिन्दगी गुजार रहे हैं इस गाउं के बीच लकीर इसलिए खींची गई ताकि तुम लोग एक दूसरे की जान ना लो लेकिन तुम तो एक दूसरे को मारने पर तयार और केशब तुमने उसका पांग क्यों काटा और क्या करते सर पंजी हर बात पे जगड़ा करने के लिए तयार रहते हैं लकीर किस सीधी नहीं होती ऐसी गलती इनसे दुबारा ना हो इसलिए टांग काटकर कॉल कर दिया हमने पहले हमारे आद्मियों कुक्सा कर अपने एरियों में बुलाया और अब तुम लोग बात सब्लट रहे हो दोखे बास कहीं के है मुत्तू पंचायत में किस तरह बात करनी पता नहीं क्या जायदा जागीर होने से को इंसान बढ़ाने होता गांव अच्छा होना चाहिए दिल अच्छा होना चाहिए एक टांग चली गई तो तुम ऐसी हरकते करोगे कितने लोगों की जाने चली उसका क्या तुम दोनों को मैं आखरी चेतावनी दे रहा हूं इसे चेतावनी समझो या फिर कुछ और आज के बाद कोई भी शक्स इस तरफ से उस तरफ और उस तरफ से इस तरफ आया तो बिलकुल अच्छा नहीं होगा यह आखरी चेतावनी है इसके बाद पंचाथ कारवाई कर सकती है के उसके घरवालों को दे दो जी सर पंची कुट्टे के पास दुम होती है पर दिमाग नहीं होता चलो रहे यह क्या भाई हमारे आदमी की टांग काटके हमारी बेज़ती कर दी और हम लोग खड़े खड़े तमाशा देखते रहें टांग के बदले हमें भी टांग काटनी पड़ेगी टांग के बदले में टांग काटने का समाना गया अब टांग के बदले में सीधा सर इतना सब कुछ होने के बाद हमारे साथ कौन आएगा अब कोई न कोई तो इस दुनिया में होगा ही जो मेरा ये काम करेगा तिरूपुरम वहाँ पर एक इंजीनिरिंग कॉलेज है, वहाँ पर दोनों लोग पढ़ सकते हैं, बस कॉलेज के अंदर नियम ये है कि जगडा नहीं होना चाहिए, इसलिए जमीदार ने वहाँ पर एक नियम बनाया हुआ है, वहाँ पर वो अंदर भी रहेगा, और जैसा तुम चाहते हो, सेफ भी रहेगा, पर उसको तमिल नहीं आती न, तमिल तिल्गु छोड़िये सब हिंदी में बात करते हैं, यह मैंने आपके लिए पाक किया है, लगता सब कुछ फिक्स हो गया है, अब उसे गैसे भी कन्वेंस कर लीजी आप, मेरी कमपनी वालोंने मेरा ट्रांसफर तिरूपरम कर दिया है बेटा, और अभी पोस्टिंग के लिए सिर्फ दो महीने हैं, और तुम्हारा से मिस्टर भी शुरू हो जाएगा, इसलिए मैंने तेरा एड्मिशन वही इंजिनिरिंग कॉलेज में करवा दिया है, तु जाकर आप लोग नहीं रहोगे तो मैं जीऊंगा नहीं, पापा आपने मुझे समंदर में भी धकिल दिया ना, मैं मचली पकड़के उसको फ्राइ करके खा जाओंगा, समझ गए ना, मैं कहीं पर भी जी सकता हूँ, अरे बेटा, मा, तुम फिक्र मत करो, मैं बात कर रहा हूँ न दोगना तेंच जुजए, जो झांज कर दो अ कर दोागा 근데 वहूँ झांवाई तिरु पुराम तिरु पुराम तरो तरो तिरु पुला वाग्या उत्रो भाया यह खेती यह पहाडियां यह हर्याली ऐसा लगता है आप मुझे किसी दूसरे राज्ये में लेकरा आए हो हरे नए-नी हम लोग इसी राज में हैं भाई मुझे तो डाउट था हम अपने राज में हैं, वो खेती दूसरे राज में है क्या कहा है? हाँ सर, यह अंधरा तेमिल नाडो का बॉर्डर है इस तरह अंधरा उधर तेमिल नाडो तो बाप ने मुझे बॉर्डर पिला के खड़ा कर दिया सर आपको इधर जाना है उधर गया तो वहीं के रह जाओगे पापा मैं पहुंच गया हूँ काऊ जाते ही तेरी आवाज में कितना फर्क आगया है उतरते ही फोन कर लिया तुने आवाज तो बदलेगी ना पापा पॉलिशन से भरे शहर से निकाल कर अचानक साफ सुत्रे वाता औरों में भेजोगे तो चेंजेस तो होंगे इना इतना कॉमन सेंस नहीं है फैदराबाद यहाँ पर आंधरा के बॉर्डर खतम होती है तीरोपुरम इधर तमिलनाट की बॉर्डर स्टार्ट हो रही है बेटा तू तो कह रहा था कि समुंदर पहाड कहीं भी भी बेज दो तुम जी लोगे एक और इडली दो मुझे बेटा नहीं तुसके हिस्से का मैं ही खाऊंगा ना खाऊ है खाऊँए और समपोड कर रहे आयरे सब्सर कर है ब्रेकफास्ट यहां पर फेमस क्या इधार इडली संबर बहुत फेमस है यहां हाँ पापा मां थे घास खाना खा-खा-कर ब्रहरो Committee यहां पर इडली संबर ब् Avon qa सब्सक्राइब अब स्माइल कर ले लो बेटा सौर रुपए में ले लो अरे सौर रुपए में कौन खरी देगा यार कोई पागली खरी देगा यह क्या है बीच रास्ते में बांध कर रखा है यह देखो यह होटल है ठीक है खाते वे बात कर लेते हैं आजा भाई टूप्लेट सांबर इडली मेरे होटल में कदम रखते ही इतने सारे ग्राहक आ गये दो प्लेट सांबर इडली जल्दी यहां अरे बेवकोफ निम्बु कोई इतनी बड़ी तलवार से काटता है छोटे चाकू से काटते हैं पूरा खराब होगे ना पागल गई कि हिंदी समझ में नहीं आती गया कितनी बार बोला पड़ेगा सांबर इडली जल्दी तुम सब को मेरे बार में पता नहीं है अभी बताता है तुम लोग आदमी हो कि जानवर हो यार ऐसे कैसे हो सकते हो तुम लोग अरे जगड़ों में इंट्रेस्ट मैं भी तो रखता हूं लेकिन ऐसे सांबार इडली के लिए जगड़ा करना अच्छी बात नहीं है यार अच्छा मेरा बैग लिलू मैं अधाल कमसे कम आप तो इनने समझा ही सकते हैं ना है घलेगे सब्सक्राइए आज़ा आज़ा आज़ब लेगे वह सब्सक्राइए बाई थंडा पानी पीलो ले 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 लो पीलो अरे कोई बकरी को गाड़ी से उड़ा दिया एसी पूरी फैमिली पीछे पड़ गई थी मेरे वो क्या है कि दो दिन पहले उसका एक आदमी दर आया था हिने उसकी टांग डाली उसीılan घबाज़ कुली ले फिरूपूरम में कोई उधर जाने के बाद सरी सलामत Then इते यहां का सारा फैसला पंचायत करती है कोई बी जगड़ा हो फसाद हो कोई पुलिस वाले के पास नहीं जाता यहां तो पुली स्टेशन है ही नहीं तो फिर भाई पुलीस यहां कहां से आएगी अच्छा असल में यह जगड़ा क्या था तुम पढ़ने के लिए हो ना तो पढ़ाई करो ना फाल तुम इस लफड़ने में पढ़ने के कोई ज़रूत नहीं है ठीक है पर हमारे कोई चांसी नहीं है प्रिंस्पल परमातमा अदमी है एक दम स्ट्रिक्ट है प्रिंसपल के इजाजत के भी ना कॉलेज में कोई पंची भी बर नहीं वार सकता तमिल वाले हो या तेलगू वाले वो सब कॉलेज के बाहर एक बार केमपस में कदम रख दियाना तो सब एक समान उनके रूल के हिसाब से चलना पड़ता है जिसे भी कॉलेज में पढ़ाई करनी है उनके होस्टल में सबको मिलके रहना पड़ता है बहुत बचाया इन दोनों कोने मार पीट की है एक विक के लिए सस्पेंट करो सर मैं हाइफाई कर रहा था यह सब मैं नहीं जानता तुमने अपने हाथ से उसे मारा और मैंने यह सब देखा है कल रात मैंने रजनी कान की बाश्या फिल्म देखी सच में यार रजनी कान की एक्टिंग का तो जवाब नहीं रजनी कान तमिल से ज्यादा अच्छा काम तेल्गू में करते हैं इनकी बातों से लगता है रजनी कान से यह कुछ ज्यादा इंस्पायर है रेखा वन वीक के ल सामने दुश्मान एक गोली एक दुश्मान ऑफाइर मतलब हमारी कॉलेज में जगड़ा होता ही नहीं यह बाद बताओ तुम कॉलेज में पढ़ाई करने के लिए आए हो यह यहां के मार्क बिट करने के लिए अल्श नो आरे बताऊना भाई लगता है माने का नहीं कि नला सीनु के देख रेक में इक बार महीने में फाइट होती है यह कौन है वो कॉलेज के के वे पीछे के गोदाम में पैसा लेकर तेल्गो और तमिल ग्रूप में फाइट करवाता है कि इतने वाला महीना पर शेर की तरह रहता है और हारने वाला बिल्ली की तरह है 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 अब आध तो कि अब तुम लोग के बारी आज महीने के पहला दिन है ना आज फाइट होगी अरे तो फिर वही चलो ना भाई पता था हम कि अब भाई कॉलेज में ज्यादा दिन तुम टिकने वाला नहीं लगते हो यह लो मेरा कार्ड जरूरत बढ़े तो मुझे याद करना है हुँँ भाई कि यह क्या रे बलकेश अरे इटिली खाया उनका सांबर नहीं खा सकते हम लोग उनका कपड़ा दोना पड़ता है अम लोगों को तो यह दे मार खाएगा तो कैसे चलेगा है जा मार उनको पाँ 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 इस अड़ी कहीं का यह काम इसे नहीं होने वाला है इस महिने भी तेल्गु वालों का ही सरुठा रहेगा है यह लूंगी रख ले अपने पास अगली पाँ किसी धंके बंदे को भीजना अरे यह को पूरा रल्लू निकला प्या चाहिए कोग या कोल्डिंग गेमें पार्टिसिप्ट करना है पांट सो रुप्य लगेंगे यह लो बैट जो एक नया बखरा इसकामाइग लगता हुए लगता है यह तमिल वाला है जंके दुझाי कर पर दिखने में तो अच्छा लग रहा है अंदर जा ऐसी पिछ पर पहली बार है भाईया मारूंगा की नहीं पता नहीं हां लेकिन चार मुख्या खाकर वपर चला जाओंगा रहा को झाय हो हम ची चनीों का लुग फरेखव इसे में लिखेंना, नहीं अढूआ जपघाना, भी रहा धना, जुग हो ग्या मोरू च première हूँ हो मैं जड चला छार यह भी जे कील तीृ नहीं है क्ढूआ थरू लेए理ह उ Hinduism मानें वsti लेग overwhel खेफा क्या शता गी मतना सबसे वो मारेगा तो एंजोई करूगी या मैं मारोगा तो एंजोई करूगी कोई भी मारेगा तो एंजोई करती है अरे गुरू उधर कोई मार रहा है इसलिए तो इधर आ गया मैं अरे उनके लोगों को मार रहा है अबे क्या बख रहा है तो सारे सवाल यही पुछेगा तो वो चला जाएगा चल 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 अरे बुरू पर वह को अब आपने अपोजीशन वाजे को मार रहा है बतला वापना ही है यह यह दो यह अपने बतला भही है बॉसे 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 है कर दो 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 अच्छा यह बात है उनने फिर यह और क्यों यहां कि अब कैंसे दो लोग उसे शहर जाते रोग तुम शहर से यहां पर ने आयो मेरा भी यही प्रॉब्लम है सर शहर में कुछ होता नहीं है सर वहां तो कोई साथ भी नहीं देता है लेकिन यहां पर मैं साथ मिल जुलकर पढ़तो लूँगा बहुत मज़ा आएगा सर पढ़ने में तो पहले तुम होस्टल जॉइन कर लो के सर जरा इस लड़के पर अब्जर्वेशन रखना इस कामी लग गई हूं सर ब्रो यही अपना होस्टल यहां पढ़ने वादे सभी बड़े बड़े आदमी बन गया ऐसा प्रिंस्पल साब कहना है लेकर उनकी बात पर ध्यान मत देना रहने सिवा कुछ सुछता है क्या रहने के लिए सिर्फ नहीं देल भी होना चाहिए जो मेरे रूम में है आजा यह नीचे रहेगा और आप उपर रहोगे और हमसे टकराने वाला सीधा उपर जाएगा उस लड़की के बारे में पता चल गया है वह कॉलेज में नया जॉइन हुआ है गलती से वह बगल में चला गया था मगर होश्यारी से बच कर निकल गया यह बात हमें पता चली है ठीक है तुम लोग जाओ खेटी किसके करें उन लोगों ने क्या किया चने की खेटी की हम किसी से भी कम नहीं रहेंगे हम भी चने की खेटी करेंगे इतने लोगों को उसने भगाया है इसका मतलब उस पर अच्छी तरह नज़र रखना पड़ेगा गुड़ी इवनिंग सर गुड़ी इवनिंग सर गुड़ी इवनिंग इवल स्टड़ी सर गुड़ बॉड़ी क्या ब्रो यह हॉस्टेल इतना साइलेंट क्यों है यहां कोई मारता काटता नहीं है रूम और बात्रूम को छोड़ कर हर जगा सीसी कैमरा फेक्स है इसलिए जो भी करते हैं एदर उदर ही करते हैं एक मेना वेट करना पड़ेगा पता नहीं मेरे बापने मुझे कहां फसा यह कहां कहां पूछा ना ब्रो तुम्हारा फैवरिट हीरो कौन है रजनीकान ब्रो रोबाट दस बार देखिए मैंने अब उसका फैवरिट हीरो तो रजनीकान था तेरी तो अब तुझे डाउट हो रहे क्या अरे गुरू यह हिंदी बहुत अच्छा से बोल लेता है यह पूछो आप तो हिंदी इतम फटाफट बोलते हो बाई मुझे फोर लेंग्वेजेस आती है अब उसे चार-चार लेंग्वेज आती है कुछ नहीं कुछ तो गडबर ज़रूर है मेरी बात सुन कुरूं मेरी बात सुन आकर कितना खुबसूरत है तुम आंधरा क्यों नहीं इतने दिनों से उनके साथ फाइटिंग में हार कर सर जुकाकर जी रहते हैं हम लोग वह गालीयां देते रहते थे और हम लोग चुप चप सुनते रहते थे अरे इतना यी नहीं। इस कॉलेज में हम लड़कियों का पैर ही देख सकते थे, चेहरा देखनी की इजाज़त ही नहीं थी, आप तेरी वज़े से पहली बार हमें सर उठा कर देखने का मौका मिला है, कल से दिखाएंगे हम अपना जल्वा, खेल शुरू हो गया, इसे देख, हाँ, ये तो सही है न, ब्रो में अभियात हो, हाँ, सही है, कॉलेज के अंदर पहली बार कॉलर उठाकर जीदे का मौका मिला है, तेल्वो तैमल में फार्क माज तमजना लड़की होनी चाहिए, अट्र, इदर जूनियर और उदर सीनियर से, कॉलेज में इतनी सारी लड़किया है, फिर तुझे मुझसे क्यों चुनेंगी, इडियट कहीं का, प्रिंस्पल तो नहीं देख रहा है, सूजी, हम लोग शादी कर लें क्या, तू थर्ड येर में है, और मैं फोर्थ येर में, तो नेक्स येर कर लेते हैं, मैं भी नेक्स येर फोर्थ में आ जाओंगा, किस ते चिपका दिया, सूजी तालिया बजा रही थी, अच्छा, गल्ती से मेरा चैरा बीच में आगिया, अब जू आख लेक्ता है, परसंट कितना है बताओ ना बैकलोग कितना है थरी तुम्हारा चहरा ही जूट बोल रहा है तो पता है तो पता क्या है बस दड़की को हाई बोलना आता है चलो क्लास में जाओ जाओ क्या हुआ तुम लोग तो ऐसे खड़े हो गए जैसे बिखारी रजगुला देखकर फॉरण खड़ा हो जाता है बैट जाओ इंजिनेरिंग कॉलेज के अनेजुकेटिड फैलोज लास्ट सेमेस्टर की टॉपर है कार्तिका किवारभी गैंज फैरो क्या बात है बेटी इतने कॉंफिरेंटली खड़ी हो गई तुम चार्ज सब्जक्ट में फेल हो गई हो और दो सब्जक्ट में जस्ट पास हुई हो और तो ब्लैक लिस्ट में तुमारा नाम सबसे उपर है हाव डेर यू सराभी ने तो कहा कार्तिका मैंने एम कार्तिका को बोला तुम एल कार्तिका हो बैच जाओ एम कार्तिका कि वारे बिग हैंड अरे सरा सुनो मैंने तो हाथ से बता दिया लेकिन तुम्हारा रिजर्ट बताऊंगा तुम मेरे हाथ पर कम पढ़ेंगे अरे बाप्रे इंग्लिश कमान यार कितना विट अब देती हो तुम तो ट्रांसपोर्ट से आयों क्या नई सर बस में आया हूँ वर्स जोक है ये वेरी वर्स जोक पूरी क्लास सालेंट है और तुम जोर-जोर से हसते जा रहे हो तेरी परसेंटेज कितनी बनी थी 91 पर से नाइंटीवन हां सर इंटर्नल टेस्ट में या सेमेस्टर टेस्ट में ड्रंक ट्राइब टेस्ट क्या बेकार के जोग में बार बार हसता जा रहा है मुझ बंद रखना अपना एक बार फिर सारी सर देख बेटा मुझे तेरी काबिलेत पे शक हो रहा है मैं तुस्से सिंपल सा सवाल पूछूँगा बस उसका जवाब दे देना ठीक है सर क्या मतलब है उसकी फुल फॉर्म बताओ कंप्यूटर क्या गलत बुल दिया एजूकेशन हां एजूकेशन सर वेचारा नाया आया है ना इन लोगों के साथ कैसे मिल जूल कर रहेगा मैं तो यही सोच के परिशान हो रहा हूं ग्रेट सिंक्रोनाइजेशन तुम लोग दूद और पानी की तरह मिल कर रहो उसी में तुम्हें खुशी मिलती है न तौहीं करो सर हमारी क्लास नहीं लोगे दस के आगे एक शुने लगाओगे तो क्या होगा दस अब गधे 100 भी तो होता है तो सर मैंने हिसाब नहीं किया तो इतने समझदार लोगों को मैं कैसे पढ़ा सकता हूं बता अभी कौन बनेगा करोणपती खेल रहा होता तो फटा फट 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 जवाब दे किया है तुम ठोपरों सोच कर बात करने में टेंचन होएं दे लेकिन अब तो सब कुछ पता चर लिया है तो हम फ्रीली बात कर सकते हैं क्या बात करनी है हम दोने में बहुत सरी बातें सिमिलर हैं तुम्हें जगडा पसंद है मुझे भी जगडा पसंद है तुम्हें पड़ाही में इंटेस नहीं मुझे भी इंटेस नहीं अफ कोर्स थोड़ा ठीक ठाक मैं हूँ चलाण इसलिए कहते हैं सही इंसान का हाथ पकड़ के चलना चाहिए माँ क्या रे कैसा है बेटा जखम पर मरहम लगा रहा है ना इस बार चोट शरीर पर नहीं दिल पर लगी है माँ क्या हुआ बेटा यहां पर एक लड़की को देखा मा तेरी तरह ही महालक्षमी देवी का रूप है लेकिन अंदर से वह पूरी फुलन देवी है माँ उस लड़की की खूबसूरती उसका घमन भग्मान ने उसे कॉक्टेल बनाया है माँ सुनते हो हमारे बेटे को कोई लड़की पसंद आ रही है आधते बिल्कुल बुरी है लेकिन तारीफ करने की कोशिश कर रहा है वो पर लिख डालो उस लेटर को पढ़ने के बाद लड़की को लगना चाहिए कि अगर ये लड़का मेरे जिन्दगी में नहीं तो जिन्दगी बेकार है दिल पर तीर मार दिया पापा ऐसे वाइलेंस वाले शब्दों को छोड़कर प्यारी प्यारी बाते कर बेटा अगरुअ उतर देखो तो वो तेलकु फिल्म देख रहा है अब हम इंगलीश फिल्म देखते हैं तो अंग्लेज होगा है क्या आहाँ अगरुआ ज़खो तो वो तेलकु किताब पड़ रहा है मैं मैथ पढ़ना हूँ तो मैथ वाला हो गया क्या इसकी अलदे कैसी हो गए हर बात पर शक करता है पीने का अलगी मज़ा है उसने देख तेलगु में लिखा है इसे तेलगु नहीं आती है इसे लिए लिख करके काट रहा है वह पक्का वह तमिल वाला ही है चेर्स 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 सुना है शेहर की लड़कियां सर्फ यहां तक कपड़े पहनती है हां यार यहां की लड़कियां भी अपडेट का हुई ह हम लोग यहां तिक कपड़े पहने ना तो भी लड़के देखेंगे कितने लोग लिखेंगे लेटर कॉलेज में क्या मैं अंकेली हो इसको भी लिख सकते हैं इसको भी तो लिख सकते हैं कोई हरी है सोचा था मुझे तो लगाए था कि इसके पास से लेटर जरूर आएगा पर दो दिन लेट हो गया चल पर हाई तुम बहुत क्यूट हो बहुत स्मार्ट हो बहुत इंटेलिजेंट हो बहुत डेरिंग बाज ऐसा तुम मुझे कहोगी रहने देते हैं यह लेटर नहीं पड़ते तुम लोगों को मैं कितना टॉचर करूंगी हां जाने देना बहुत इंट्रेस्टिंग लग रहा है तुम कंटिन्यू कर तुम बहुत खुबसूरत हो तुम समझदार हो तुम्हीं देखकर दस लड़के गिर जाएंगे अगर किस दॉटर champions कि चैयरा कुछ fool खोआ है अगर तुम खुबसूरत हो तो आश्फरे राय को क्या कहते हों तो तुम्हारे मांक्स की तरह तुम्हारी खुबसूरती भी है तो सब कुछ है तुम्हारा राक्षस, तुम्हारा आशिक है, इसे तो सबक सिखाना ही होगा, ए रुपना, वो लोग भूखे शेर की तरह सो लोग हैं, और हम नाजुक सिर्फ पांच लड़किया हैं, क्यों से पंगा ले रही है तू, चलना है आसे, चलना, ए चलना, चलना, आओ, चल दिया ह ए, यहां CCTV कैमरा लगा है, CCTV होने से कुछ नहीं होता, प्रिंसिपल के कमरे में फ्यूज होना चाहिए, यह कब निकाला, यह बताना जरूरी नहीं है, चलो, कितने दिनों के बाद हुई है, लोग किसमत से धन दौलत लेकर आते हैं, और यह क्या अंडवे लेकर आया है, ची, हाँ पापा, आप चिंता मत कीजिए, मैं पढ़ाई के ध्यान दे रहा हूँ, यह, क्या है यह, इसलिए इनके माबाप ने इन यह यहां भेज दिया है, जिससे छिपाना चाहिए था, उसे मूब पर डालकर सो रहा है, बेवकूफ, उसका रूम नमर क्या है, वाट जिरो एट, चलो, रूम पंच कर लाइट अन कर, अजिए उट्रे, क्या रहे राची, सुबह तो आई थी, रात को किसी और को बेजना, प्यार ब्यार करेंगे, यह क्या कह रहा है, मैं सुबह ही आई थी, और अब दूसरी को बेजने के लिए के लिए इसकी नजर में मैं कोई ब्रोकर हूँ क्या, इसको तो मैं अभी सबख सिखाती हूँ, मैंने सुचा रिस्पॉंस आई का लेकिन तुम ही आगी, हाइट, हाइट… वेट, क्या भोला हूँ? मैं कोई ब्रोकर हूँ क्या? और वारेसे! क्या समस्धका है मेरे बारे में? मैं सपैक्स पहनती हूँ, मेरा रंग गड़े जैसा है, मैं खुप्सूरत नहीं हूँ, मेरी हर चीज़से तुम्हें प्रॉब्लम है, मेरे औरिजनालिटी क्या है पता है मैं दानू पीती हूं और पीके मारती भी हूं इतनी सी थी ना तब गोई बाल मांखा नी कर पाया अब बड़ी हो गें तो वाइल से चोड़ दिया अलेक्टर को गवर करने की कोशिश कर रही है लेकिन तुम मेरी ओरिजनालिटी को बाहर मत निकालो समझे बता मैं कितनी बार तरे सपने में आया हूँ चल बता मुझे अरे तु आई थी और मेरी लूंगी लेकर चली गई अगले बाहर अगर तुमने मेरी तारीफ की ना तो जान से मार दूगी चलो रेखा साक्षात सरस्तोती देवी आ रही है साथ में लक्षमी आती तो कितना अच्छा होता अब तक आई क्यों नहीं रेड़ा एक्स्क्यूज मी आप कल दिखाई नहीं दी पती की साथ पिक्चर देखने गई थी तुम यहां क्या कर रहे हो तुम्हानी सीट वहां है तुम्हारी नकल गरगे पूरे युनियो सिटी में टॉपर बन जाओंगा ना बक्वास मत करो हां जाके अपनी सीट पर बै मैं जा रहा हूँ जाओ अरे बापरे टेक्स्बुक को पूरे दुपटे में जरॉक्स मार दिया है मैनत करने के बाद की थी तुम्हारी? मैं तुम्हारे हाठ चोड़ती हूँ अगर इस पर पास नहीं हुई ना तो पापा बैल्टसे वारेंगे इस बार मुझे पास होना ही है, प्लिज, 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 एक्जाम होने के बाद भाहर मिलना, एक हख करूंगा, मेरी चपल से कर देना, बता तूं क्या, सर, मुझ ऐसे चीजों की आदत नहीं है यार, तो इस तरह ड्रेस पर लिखना, एक्तम रियालिटी पर है वो जो पीछे बैठाना सार वो चीतिंग कर रहा है अरे इतनी बड़ी स्लिप लेकर आया है चल लेकर आया वहां तक तो ठीक है लिखने के बज़ा हवा में क्या देख रहा है यह आंसर है सार यह आंसर किस क्वेश्चन में लिखना पता नहीं चल रह क्या प्रॉब्लम है तुम्हारी थैंक्स फोन उठाया वैसे लगा नहीं था कि तुम अपना नंबर मुझे दोगी करतिका फोन कट मन करना लाइफ का मैटर है बखो दस मिनिट दो की तो हम क्लियरली बात कर लेंगे दस पजे लाइब्रेरी में अरो बापरे दस मिनिट बाक जो भी बात करना है बोलो मैं सुनकर चली जाओंगी कि तुम्हारी पीट को देख के बोलूं कि बोलो करतिका वो तुम्हें से देखती हो तो मैं डिस्टरब हो जाता हूं थोड़ा पलट जाओना प्लीज पहले मेरी लाइफस्टाइल ऐसी नहीं थी करतिका रोज एक फाइट रोज एक केस मेरे पापा कहते थे मेरे पैर जमीन सकते हैं पर नहीं रुकते थे और तुम्हें देखने के बाद सच मैं नहीं प्चला सब्सक्तिजिक तो अगर तुम हाग होगी तो मेरे जिंदेगी बदल जाएगी तुम्हारे लिए मेरे दिल में हुआ है बहुत सारी फेलिंग्सें का कि ए चलाई बर्सों डिया था उसका रिजल्ट आगया है लास का डॉपर है कारतिखा या का तुम नहीं तुम एम कारतिका हो जो क्लास है तुम नहींlich कारतिका भीटेका है मैं रहना थे गारतिका यह यह डियुक्त है यह कहां चला गया कि अरे क्या चले यार मुझे तो कुछ समझ मिली यार रहा है कमान लोग है अरे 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 मेरे सामने ही यह आक्टिंग नहीं मिली थी तो दुखी मिल गई हूं तो दुखी बात क्या है तब ना मुझे पड़ाई आती थी और नहीं तुम्हें लेकिन अब तो सब चेंज हो गया है तुम तक लास्ट आपर बन गई हो तो सुचा मैं ही साइड हर जाओं मतलब पहले जहां भी मिलते थे वहां मुझे डिस्टर्ब करते रहते थे अब सदनली साइलेंट होकर मेरी कॉ साण ठीक है मैं जब बोल रहीं उसका जवाब दो मुझे डिस्टर्ब क्यों कर रहे हो खोषे पागल हो ⁈ई पॉखल हो कि शल जाओ हव हभी पापा के साथ फ्रेंद्ली होना चाहती थी नहीं हो पाई मा के साथ open नहीं रह पाई मैं खुद अपने आप में रहना चाहती थी नहीं रह पाई मैं दूसरों की तरह रही थी तुमने देखा कि वह नहीं हूं इसलिए डिस्टरब हो गई थी तुमने आइडेंटिफाइए कि असल में क्या हूं मेरे अंदर जो मतलाव आया वो तुम्हारी वजह स क्या कहा जरा फिर से कहना मैं मैं नहीं हूं ये बात तुमने आइडेंटिफाइए की थी मेरे अंदर जो बदलाव आया है वो तुम्हारी वजह से आया है और उसके बाद सालेंट होकर जा रहे हो तुम्हें मांक्स के साथ बाते भी करना आ गया आओ अगर हमारे बीच के डिस्टन्स को मिटाना है तो पापा को इंप्रेस करना होगा इंपॉसिबल हां तुम्हारे पापा नहीं मानेंगे ये इंपॉसिबल है मुझे एक इंफॉर्मेशन चाहिए मुझे एक इस्टॉल्मेंट भरना है पेटिये मैं क्या कारती के डिटेल्स चाहिए अभी देता हूं वैसे डिटेल्स लेना एतना इजी नहीं है वो लड़की जो है वो बेटी है केशोंकार की वो तिल्गु वालों में सबसे बड़े हैं भाई डरा रहे हो या फिर डर रहे हो बैस जरा समल के बोल रहा हूं पागल कहीं का कि भाया मुझे भूल तो नहीं कि उसकी बेटी के प्यार में पड़ गया कार्ट दे दिया तो सुचा एडिया भी दे दो गया लेकिन उसके शेफ वल्लू को कैसे इंप्रेस करूं वो तेरे बारे में सारी इंफोर्मेशन निकाल रहा है वो किसलिए अरे तुने जो कमाल किय जाना उसके आदमियों को मार करके इसलिए वो तेरी बहादुरी से बहुत परभावित हो गया है इसलिए सोच रहा होगा कि अपनी बेटी की शादी तुस्से करवा दूं थैंक्स मैंने कोई याडिया ने दिया भाई पर मुझे तो आ गया ना भाई गाउं का चरित्र हमारा चरित्र होना चाहिए अगर तुम दौनों में दुश्मनी है तो का एक दूसरे को मारोगे पर जिससे दुश्मनी नहीं उस पर हमला क्यों किया क्या बात कर रहे हैं सर पंजी कब किसके उपर हमला किया भाई उस दिन जो बच गया था वो यही है सर मैं हैदराबाद से यहां पढ़ने के लिए आया हूँ जैसे मैं बस से उत्रा तो वह आपका आदमिया ना वह मुझे बोला कि यहां पर ब्रेक्फास्ट बहुत अच्छा मिलता है और इडली सामबर खिलाने के लिए मुझे यह मेरी फैमिली की रिस्पास्टिबिलिटी कौन देखता है अरे अरे हमारा कुछ नहीं कर पा रहे है तो किसी बाहर से आए हुए आदमी पर अपनी ताकत दिखा रहे हैं एक बार आमने सामने आजाओ फिर पता चले उसमें कितनी ताकत है तेखिए सर पंजी कोई कुछ भी ब मैंठे इसको देखे बिए इसके साथ फोटो किछ वाली के एक यह फोट और तो कोई भे ने आया तो क्या उसके साथ तुम ऐसा बरताब करोगे या तो तुम पंचायत के सामने माफी मांगो तो एक बात कान खोल के सुन लो तुम्हारे जगे कोई और लीडर होगा माफ कीजिए सरपंची एए चलो रहे चलो फर्स्ट टाइम बिना कुछ भी खाए हमारा पेट भर गया एक बार जड़ा हमारे घर आओ खाने बार दावत करेंगे जम करें हालो मिस्स कार्थिका मिसेस बने के लिए तयार रहो हां तुम्हारे पापा मुझ पर फुल इंप्रेस हो गया है बोले फ्री होते एक खाने पर आ जाना ऐसा क्या कर हमारे घर पर फंक्शन है तम कर ही आज कि अधिया जा रहा है बिर्यानी खाएगा हां कहां पर बिर्यानी खाने के लिए तेरे ससूर के घर पर क्यों देखेगा तो जान से मांड आज़े आपे डर मत मेरे ससूर जी मुझ पर फॉल इंप्रेस हो गया है और उन्होंने खुद मुझे खाने पर बुलाया अच्छा मे घर तो कमाल का बनाया है घर पर लेकर आया है तो डर वाली तो कोई बात नहीं है अब तो मुझ पर शक कर रहा है अब यह क्या कर रही है पूरे घर में पानी कर दिया क्या है यह सब तुब बच्चों के साथ बच्ची बन गई यह पकट जाकर वहां बान दे माँ जा बहुत बद्धायए यहार हुआ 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 है तुपका अच्वा दो को अच्वा तुम में जो अच्वा देख रहे हो अच्वारों के थाण्यों के परणाओ जुआ जूआ है क्यों है जुआ हुआ हुआ है है... 皆क शastic वह्पशशश रसे विए बोद्व्वेंग बोल बिए्ट अघ्ग बोल म कांट म Приoms वूढ यह पर हो क्या रही है क्या अंकल के घर पर अंकल नहीं रहेंगे तो और रहेगा यह तो तमील लोग है ना था वास नहीं वाला हूँ रजनिकान के फैंस जापान वाली भी है तो क्या मैं जापान वाला हो गया आंधरा का यह पूछा तो मना किया था ना तो अभी आधराबाद तेलंगा ना में है न जोक मत कर तुने हमारे साइट से फाइट की थी मुझे फाइट करना इंट्रेस्टिंग लगता है मैं किसी के स अब क्या कर रहा है मैंने एंप कार्थिका को बोला तुम एल कार्थिका हो बैट जाओ के शोंकार की बेटी वह तेलगू वालों में सबसे बड़े हैं कि उसकी बेटी का नाम भी कार्थिका है फंस गया यार एसके कुछ कार पड़ा भाई वो आगया पीदा जी के जनम दिन पे वो बकरे की नहीं इंसान की बली मांग रहे है इसका तो सर काट दूंगा काट डालो कि बाट प्रिपो दूंगा है बड़े है तो सर दूंग खब करने हैं हुआ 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 है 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 बिटा कैसे हो कहा हो लाइफ में फॉर्स टाइम पाप घर की आद आ रही है उसे घर की आद आ रही है बहुत बदल गया है अब तो है कि अधार बच्चों और और अधों को अंदर लेकर जाओ है यहीं पर क्यों आया है यह जानना बहुत जरूरी है आया नहीं अंकल उसे यहां पर मैं लेकर करके आया हूं मैं तबिल हूं अंकल तबिल हूं मैं वन पर अए बैठा तेरे से जाधा होश यार हूं है तुमुझे भशाना चाता था ना तुझे मैंने भशा दिया आयम से भाईया तमिल है तो क्या हुआ इसके हमारे घर में करतम रखते ही मुझे ताने दिये थे आग में घी डालने आ गई इतना क्या खा रही है वजन कम कर अपना नहीं पाठ लेगी पुत्तरी तो यह नहीं वो नहीं दोनों को खत्म कर दो अधार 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 ओपर आया तो करण लगेगा पानी में डालूं क्या है अब गदो दिखाई नहीं देता तुम लोगों को तीछे अर्जा परना जटका लगेगा अरे बापरे इमोशनल में इनको यह भी नहीं पता चला कि करण चला गया है अब क्या करूं तुम लोग अपने हथियार नीचे डाल दो हम लोग चले जाएंगे एक दो रहे हथियार जल्दी फेखो अट अबमुर को अठाऊ किसी है थाजात तो नहीं है अपकिस की चावी दें अले यह ऊटोर्णे में डालते रहे मैं तो चला अब बोलो बॉइस वाट टू डू एड वाट नाट टू डू डालू मैं जाल दू इधर डालू जैसे ही टीवी चालो किया बिजली चली गई अब तो फिर से आगया अब तो फिर से आगया अब भागु मैं मर जाओंगा वो लोग मुझे माड डालंगे मैं अपने दादा की चकह से पूरी कुरूंगा उनके सपन सपने रह जाएंगे अब तेरी वज़े से मुझे जिसको इंप्रेस करना था उसी से पंगा ले लिया मैंने कार्थी का बोले तो कौन से कार्थी का पूछना चाहिए अरे भाई तुम तेलगु वाले हो ना इसलिए मैंने तेलगु वाला समझ के उस तेलगु वाले की सारी डीटेल्स आपको दे दी थी भाई तुझे पैदे से पता था कि यह पूछा तो हैतरा बात बोला था तरीकी यह चोड़कर मैंने सब कुछ पूछ डाला और मेरा वो दोस्त गोपाल बोलता रहे तेलगु वाला है तेलगु वाला है तेलगु वाला है मैंने नहीं सुझे उसकी बात पांगल हो गया ता मैं आखें बंद करके वेज को समझके खा गया अरे जो हो गया सब छोड़ना है उस वारे में क्या अरे ऐसे कैसे छोड़ दे आजादी 15 को मिली थी तो क्या हम हर 15 स्कूश को याद नहीं करते हैं क्या अब आउज तुझी आउमत करते हैं तू क्या मारेगा पीच में बली का बक्रा तो मैं बंद गया ना गौह में गया तो यहां पर स्टुडेंट्स मार डालेंगे और उधर पता चला तो तो तेलगु वाले मार लेंगे तुने भशा दिया मुझे यार क्या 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 हुआ है कि माफ करना मैंने तेरी बात नहीं मानी यह हमारा ही बंदा है तुम लोग ने कैसे पता लगाया वह क्या है ना कि विकेंड में भी दारू पी रहा है ना इसलिए मैंने देखा यह तिल्गु वाले से बात कर रहा था 그거 को तेल अब ना ने यौ्ट 552 बात करा तो टो में रखेगा तो गुरू मुझे माफ कर दो मैं कभी तल्गु वालों से बात नहीं करूंगा मैं कसम गाता हूं मुझे माफ कर दो इसकी जिंदा मत कर हम इसे देख लेंगे चल बेचारा सुसू उसने नहीं तूने किया है मेरे गां आया पकड़ नहीं पाए मेरे करीब आया समझ नहीं पाए मेरे घर आया कुछ नहीं कर पाहे फिर तुम लोगों को पालने का क्या फाइदा अपने गुस्ते को शांत करो आज के बाद वो जो भी करेगा मुझे पता चल जाएगा क्या कल करेंट गया तो पता नहीं चल पाया वो जो करेगा वो पता चलेगा पंचायत रखेंगे तो जिस्त चली जाएगी और अगर ऐसे ही छोड़ दिया तो मन को शांती नहीं मिलेगी आज से पहले कभी ऐसा नहीं हुआ था कुछ तो करना पड़ेगा जाओ तुम लोग कॉलेज का लड़का बोल रहा है तेरी बेटी को नहीं पता है क्या हमारे गाओं में जो कदम रखने के लिए डरते हैं वो घर पर आ गया इतनी हिम्मद किस ने दी उसे अचीब से कपड़े बालों को कलर और इंग्लीश में बातें करती है वह अपरे क्या ये हमारे घर की बहु बेटियों की लक्षन है और पढ़ाई में कौन सी अच्छी है हमारा मुर्गा जितने अंडे नहीं देता उससे ज्यादा तो तेरी बेटी लेकर आती है घर में अगर इंजिनियर बन भी गई तो उससे क्या होगा मुथू किसी के साथ अगर इंग्लीश पिच्छर देखने चली गई तो देखने वाले तेरे मूँपर थू थू करेंगे हाँ कार्थिका कार्थिका पापा जो लड़का कल आया था वो तुम्हारे कॉलिज में पढ़ता है जी पापा क्यों आया था इस पुद्धी नहीं फसाया है बंदर गईंगी जवाब दो आप मुझे शक करें हैं पापा अब हमारे घर में फक्षन है तो लागों लोग आएंगे ना अब वो भी आ गया इसमें मैं क्या कर सकती हूं औरे पापरी इसने तो फिर से ड्रामा शुरू कर दिया अगर ऐसे ठाना तो मैं कॉलिज नहीं जाओंगी ठीक है कॉलिज में डाल दिया ठीक है माना कि आपका गाव में नाम बढ़ा है लिकिन मैं सिसली के आप गर्स से बोल सको कि मेरी बेटी इंजीर है मैंने कितनी मेहनच से पढ़ाई की थी और आपको पता है पुरी क्लास ने मेरे लिए क्लापिंग भी की थी प्रिंसिपल को फोन कर रहे स्टुडेंट मैंने क्या कहा था अगर किसी ने ऐसा बोला तो उसे एक घंटे उठक बैठक करना पड़ेगा शीज ब्रिलियंट स्टुडेंट इस बार की एक्जाम में शीज टॉपर यह है मेरी बेटी कल से तु कॉलेज जा बेटा ठीक है ए स्वामे कुसाय तो भी नहीं और खुश हो तब भी नहीं रोख सकता किस्मत मेरी चल हट जा यार आज कर बिलकुल मजा नहीं आ रहा पढ़ाई में तो मनी नहीं लग रहा मेरा सच किया रहा हूं मैं फ्रेंड्शिप तो तुम्हारी है साथ में आते हो साथ में जाते हो कि अब सानी सुनाता हूं मुझे क्या समझ में आया बताना एक साप ने एक पावज से दोस्ती कर ली दोनों जो है एक साथ रहते थे एक दिन पावर चला गया तो पता चला कि ये तो ologie साल की फिस्त्यार रखें सेफटी के लिए बैल कहीं का फोन लगाता हूं जौब नहीं देती मैसेज का रिप्लाइब भी नहीं क्या हुआ है बोलो ना जवाब दो जब तक बात नहीं करोगी हाथ नहीं चुड़ोंगा हमारा मेल नहीं हो सकता लेकिन क्यों तुमने क्यों नहीं बताए कि तुम एंछ था तो पहले पुछना यह था नहीं मेरी सबसे बड़ी गलती थीRO में देखा नहीं होगा चाहत कम हो गई हां किल डियोगा ौए जय कि तो नहीं चूम नहीं जानते ही इतना सा नहीं है कि एक तेलगु घर आ गया था तो तुमने देखाना क्या हो गया था अब अगर हम दोनों को मिलना है तो पहले हमें दोनों गाओं को मिलाना होगा और यह तो इस जनम में होने से रहा कि ए ए सत्या आशीन तो नहीं हो अब अब्रक्या अब दो को मिलनी के लिए कि आख नर पड़ेगा और वीर और केश जबता केक नहीं होगे ना गाओं एक नहीं होगा अब बात नहीं सुनेंगे और केसे मिला सकते हैं बिरिया निखाएगा? हाँ, कहा पर? क्या यार, बिरियानी के नाम पर हमेशा हदाल करने के लिए सोचता है? इन्हें पता चलिए कि मैं तबीनु तो काट डालेंगे अरे इसलिए तो ये टी-शिट पैना है तुझे बेटा, तुम्हारे आने से घर में रोश्णी आ गई, आजाओ ये कौन है? मेरा फ्रेंड एंकल भाई, मुझे तो ये उस पार्टी का लगता है टी-शिर्ट नहीं देख रहे, किसकी तज़्वीर छपी है आँखे चली जाएंगे शक करने से, आजओ आजओ ऐसा लगता है जैसे मैं अपने आपको देख रहा हूँ अच्छा, खाना बिल्कुल गरम है, शर्माना मत पेड भर के खाना ठीक एंगल, बेटी कार्टिका, अरे बेटा तेरा क्लासमेट आया है, आना केशाओ अंकल, अगर आप बुरा नाम आने तो एक बात पूछू, आपने अपनी बेटी का नाम कार्टिका ही क्यों रखा? उस वीरा मुथ्थू ने अपनी बेटी का नाम कार्टिका रखा इसलिए, क्या सिर्फ उसी की बेटी सोभाग्यवती है, मेरी नहीं, सिर्फ ये नाम वही रख सकता है, मैं नहीं रख सकता क्या, इसलिए रखा, दिखा दिया कि कार्टिका नाम मैं भी रख सकता हूँ, खान सर मैं विरामुत्तू की बेटी से प्यार करता हूँ मैं यहां तुझे अपना दामाद बनाना चाहता हूँ और तुझमन की बेटी से प्यार करने की बात कर रहा है आपके बेटी से शादी करके क्या मिलेगा आपकी बेटी को पती और आपको दामाद मिलेगा बस अब वही अगर मैं उसकी बेटी से शादी करूंगा करेगा तो अगर करूंगा तो उस घर का दामाद बनूंगा मतलब वो क्या तेरे पाउं दोएगा यानि वो हमारे सामने सिर जुकाएगा यह हुई ना बात इसे प्लान कहते हैं एक्सक्यूज में यह बता वो लड़की तुछ से प्यार करती है क्या जान दे देगी सर हमारी शादी के लिए आपकी हेल्प चाहिए बेटे अब तु इस विशे को छोड़ दे तेरी शादी पूरे गाउंवालों को पता चलेगी वीरा मुद्धू तेरे अलावा किसी को दामाद नहीं बना पाएगा तेरी शादी में धूम धाम से करूगा जबान दे रहा हूं वो लड़की तेरी ही होगी जा अग और प्रोड़ कर बेद्सक्थ लोड़की नहीं बनावां कि कोई बताएगा क्या हुआ कोई काटने वाला नहीं था और तो का सहरा लेकर घर में कदम रखा यह क्या हो रहा है सर मैंने क्या बोला था वीरा मुथ्थू तेरे अलावा किसी को दामाद नहीं बना पाएगा तेरी शादी में धूम धाम से करूंगा इतना सब कुछ होने के बाद उस लड़की से शादी कौन करेगा उसके सामने कोई आप्शन ही नहीं होगा तो यह उसका दामाद है यह फिक्स हो चुका है लेकिन सर यह सब करना तो गलत है अभी जो मैं कर रहा हूं वह सब तुम्हारी बहलाई के लिए अब यहां पर सिर्फ यह देखना है कि सर्पंजी क्या बोलते हैं इन्हें फैसला सुनाना ही पड़ेगा सुनो जो हो गया सु हो गया कहकर ब परकी की हाय लग गए तो सत्यानाश हो जाएगा जल्दी मुथू से माफी मांग सर्पंजी क्या हुआ मेरे खिलाफ बात करेगा तू तुझे जिस चायदाद पर घमन है ना उसे खरीद कर मैं तुझे इस गाउं से निकाला दे सकता हूं या तो माफी मांग या यह गाउं छोड़ कर जा मुझे माफ कर दो मुथू अब हुआ हुआ है लेक बेटा तो गाउं में बाहर से आया है लपड़ा क्यों कर रहा है को लेज में डिग्री लेने आया है ना तो वही कामकार जान पर मत खेख आज के बाद गाउं के किसी मसले में टांगड़ाई तो पंचायद बीच में नहीं आएगी सुन रहें मुथू एक आदेना सरपंची अगर बेज़्जती हुई तो शम्शान बना दूंगा एक हपते के अंदर अपनी बेटी की शादी दैकर करके उसकी शादी करवाऊंगा अगर कोई भी बीच में आने की कोशिश करेगा तो पंचायत नहीं पंचना महोगा एए चलो रहे चलती हूं टेकर बाइ बाइ गल्स बाइ रीजिनल फेलिंग्स पर अधारी था ये कॉलेज और तुमने इसका मीनिंग ही बदल दिया इस गाउन के जहगड़ों कासर मेरे कॉलेज पर ना पढ़ने पाये मैंने हमेशा यहीं चाहा है और ऐसे मेरे कॉलेज के स्टुडेंट की वज़े से इस गाउं में जंगड़ा हुआ जो लोग मेरे कॉलेज की तरफ आंक उठाकर देखते नहीं थे वो मेरी तरफ उंगली उठाकर अपनी बेटी को लेकर गए आपको जो दुनिया नजर आती है वो नहीं है सर आप जैसा सूच रहे हैं वैसा यहाँ पर कुछ करेक्ट नहीं है हर कोई यहाँ पर बस नाटक कर रहा है सीसी कैमेरे के सामने अलग और आपके सामने अलग कॉलेज में फ्रेंड्स हैं इसका मतलब यह नहीं है कि सब लोंग मिल चुके हैं रीजिनल फिलिंग्स उनके खून में है इसलिए तमिल वाले समझ कर तेलगू वाले नफरत करने लगे और जैसे उनको पता चला कि मैं तेलगू आला हूं तो तमिल वाले नफरत करते हैं गा तेलगुवाले के लिए तेरा क्या ओपिनियन है बहुत अच्छे लोग है पीट पीछे वार किया तोने हां कौन सी पीट की बात कर रहे हो भाई ए रुखो तो क्या अपसमें लडाई कर रहे हो तुम्हें पीटने के लिए आज हम लोग आए हैं चलो रे आटो आजा रुक क्यों गए मारू ना यहां तो कैमरा भी नहीं लगा है ओहो मैं समझ गया तुम लोग यहां इसलिए मार पीट करते हो कि मुझे पता ना चलने पाए मेरे सामने बहुत डिसिप्लिंड नजर आते हो तुम लोग कॉलिज की फीस नहीं भर सकते स्कॉलोशिप देता हूँ मैं एक्जाम फीस नहीं भर सकते तो एक्स्क्यूज देता हूँ मैं खाने के पैसे नहीं होते तो अपनी सेलरी से कैंटीन का बिल भरता हूँ मैं और इसलिए तुम लोग मेरे सामने डिसिप्लिंड का दोंग करते हो दोखे बाज हो तुम लोग इस तरह जगणने से क्या फाइदा होगा तुम्हें अच्छे मांक्स मिलेंगे अच्छी नोकरी मिलेगी या तुम्हारा फीचर ब्राइट होगा कोई फाइदा हो तो मैं तुम्हारे साथ लड़ने के लिए तैयार हूँ राज ये भले अलग हैं लेकिन देश तो एक है ये बॉर्डर को लेकर जगणे क्यों कर रहे हो भूल जाते हो कि हम सभी भारतवासी मैं नेक्स्ट जनरेशन तयार कर रहा हूँ और इस जनरेशन में मैं स्टेट की फिलिंग को जड़ से खत्म करना चाहता हूँ लेकिन तुम लोगों ने मेरे विश्वास को तोड़ दिया तुम लोगों को ना सुधार पाना मेरी अपनी गलती है इसलिए मैं इस कॉलेज से अपने आपको रस्चिकेट कर रहा हूँ गुड़ बाई आपको नहीं बोलना चाहिए सर मुझे बोलना चाहिए दरसल पैसो के लिए मैं बहुत नीचे गिर गया था इनके भी इस दूरी नहीं पैदा करना चाहता था सर मैंने जो गलती की है उसके लिए आप कॉलेज छोड़कर चले जाएंगे तो कॉलेज की नीव हिल जाएगी सर यह पाप मुझे पर मत चड़ाएं सर हमसे बहुत सारी गलतियां हुई हैं सर आज हमें बहुत अफसोस हो रहा है हम सच में शर्मिंदा हैं सर आप जैसा चाहते हम वैसा स्टुडेंट बनकर दिखाएंगे सर हमें एक मौका दीजिए सर हमारा यकीन कीजिए अब हम आपस में नहीं लड़ेंगे अपसे हम दोस्त की तरह रहेंगे सर आम सॉरी भाई बले अंजाने में तुमसे गलती हुई लेकिन अच्छा ही हुआ यही बलाव मैं पूरे गाउं में चाहता हूं और इस कोशिश में जब भी तुम्हें मेरी जरूरत पड़े तो तुम मेरे पास आ सकत सर वीरा मुथ्थु जी का अच्छा पापा आफ्टर ड्राइवर जहां हम बोलेंगे वहां वो गाड़ी रोकेगा उसके बोलेंगे उत्रेंगे शो समय अटिट्यूड अरे बेटा जाने दिना अड़ी देरी हो रही है ममी पेटा बिल्कुल सही कहा रहा है अक्रा बक्र खे कार को चलाते रहो जब बेटा बोलेगा तभी रोकना काड़ी यही पर रोको पापा यह वीरा मुथ्थु का घर है ना एक बार देखा था बेटा क्या याददाश था देरी यह सब आपकी देन है मम्मी काफी तो बड़ी अच्छी बनाई है भाई साब मेरे बेटे का नाइ खेती करते हैं क्या अब यह क्या खेती की बाते लगा रखिए लड़की को दिखाई है ना जल्दी पान के खुश बूलो पज्जे को छोड़ लड़की आया देख यह लड़की तो एकदम मोम की गुड़िया है कुछ भी मत बोला करो मेरे सामने आपके नहीं मेरी फिलिंग्स इंपोर्टेंट है इनके साथ टू मिनेट्स प्राइवेट बात करना चाहता हूं विदाउट य यह सब काउमन बात है ना हम सब लोग इनी छोड़कर बाहर चलते हैं ना हलो पूरे गाउं में पूस्टर का क्या लफड़ा है क्या आपने किसी से लफ़ किया है आप मुझसे क्या सकती है यू कैंट ट्रस्ट मी एक दोस्त समझ कर बोल दीजी प्लीज हां मैं एक लड़के से डीपली प्यार करते हूं तुम सशादी तो कर लोंगी पर दल में वही जाहेगा अब क्या बोलू मैं नौ जस्ट लफ जस्ट्रू लफ हैट्स ओफ इफ डोंट माइंड क्या मैं उससे बात कर सकता हूं प्लीज ओके डायल कीजिये ना हलो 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 ब्रो जस्ट मिनट हां जो बात आपने मुझसे कही एक बार फिर से दोर आएंगी प्लीज तुम से शादी हो गई तो भी दिल में वही रहेगा कार्थिका है थेंक्यू सो मच ब्रो मैं सोच रहा था कि लाइफ में रिवेंज लेना खत्म हो चुका है लेकिन तु से शादी के मंदब से उठाकर ले गया तब ही मैने जिसाइट कर लिया था मेरी लवर drawings ने किसी और से शादी की है तो मैं भी किसी दिन किसी और की लवर से शादी करूंगा अबे तु sun पागल हो गया क्या किसी और का रिवेंच मुझ पर क्यों देख हाथ की पांचे उंगलिया बराबर नहीं होती है यह मामला भी ऐसा ही है एक रो ब्रदर एक हफ्ते के अंदर मैं इस लड़की से शादी करूंगा शादी रोकने के लिए जो तू कर सकता है वो तू कर ले प्यार में धोखा मिलने में जो फिलिंग मुझे हो रही है वो ही फिलिंग तुझे भी होनी चाहिए तेरी केरेक्टर को जानने के लिए तेरे दोस्त का पता लगाना होगा और तेरी कैपेसिटी जानने के लिए तेरे दुश्मन का यह एक तमिल फिल्म का डायलाग है जो तुझे मैं आज हिंदी में सुना रहा हूं पूरे दिल से आज से तु मेरा जानी दुश्मन है पापा यह लड़की मुझे पागलों की तरह पसंद आ गई है इंगेजमेंट नहीं होगी टारेक्ट शादी इंगेजमेंट एक हफते में शादी कैसे है और शादी भी एक मेंटल के साथ आप सिर्फ हाँ बोले उसे उठा कर ले आते हैं यह तु बेवकूफ है क्या प्यार करने वारी लड़की कोई उठा के लाता है क्या मेरे भाई तु तो केशाव को पसंद है ना फिर प्रॉब्लम क्या है भाई मैं जो से प्यार करता हूं वह वीरा मुत्तु जी की बेटी है मुत्तु जी की बेटी लेकिन तुने तो केशो का डिटेल वांगा था ना मीस अन्रस्टेंडिंग भाई तु इस लफड़े में क्यों पड़ गया किसी तेलगू लड़की से शाधी करनी चाहिए थी ना अरे तुमीर वाला है ना क्या बात कर रहा है यार मैं बचपन से मेगा स्टार का फैन हूं उनकी स्टाइल में मैं डैंस भी करता हूं कि मुझे तो वही लड़की चाहिए लड़की तभी मिल सकती है जब यह दोनों गाउं एक हो जाएंगे और एक करने के लिए हमारे मास्टर जी को पता है गाउं के जगड़े के बारे में कहानिया सुनाते रहते हैं अगर एड्रेस चाहिए तो भाई साब से पूछो अरे बड़े मियां बड़े मियां आपके गाउं की कहानी जाने के लिए कॉलेज से लड़के आए बहुत खुशी की बात है एक समान में हम लोग बिल्कुल भाई की तरह रहते थे एक दूसरे के घर आते जाते रहते थे लेकिन अब एक दूसरे को काटते फिर रहे हैं असल में यह गाउं अलग हुआ क्यों यह बात सन 1973 की है जब मदरास और तेलगू को अलग अलग राज्य बनाया जा रहा था तिरूपुरम गाउं के लोगों को यह सुचित किया जाता है कि मदरास से आंधरा अलग हो रहा है इसलिए राज्य सरहद का निर्वान हुआ है इस प्रकार जो सरहद है वो तिरूपुरम के बीच में से निकलेगी आप सब लोग आकर अपनी सिगनेचर कर दीजिए फिर इस गाउं को दो हिस्सों में अलग अलग बांट दिया जाएगा ऐसा केंदर सरकार का ओर्डर है यह कैसी बाते कर रहे हैं तुम अगर यह बात हमारे जमीदार को पता चली तो जानते होना क्या होगा इस गाउं के जम सबात हमारे ओर दीचर कर द़ू कर जानते ही आपनी सिपनेव बातर हैं मनन बातर कर दीजिए इस निम्हात कर दीजिए आमारे ओर स्जिए बाई-बाई की तरह मिल जूल कर रहने वालों को अलग करने वाला तू कौन है सहाब यह केंदर सरकार का आदेश है हमारा राज्य है हम हमेशा साथ रहेंगे और साथ मरेंगे तूने क्या सोचा तू हमें अलग कर देगा तेरी सवादी तो हम लोग बनाएंगे हमारे बीच में लकीर कोई नहीं खीश सकता हाँ सही कहा हम लोग साथ जियेंगे और साथ मरेंगे साथ जियेंगे साथ मरेंगे साथ मरेंगे साथ मरेंगे साथ जियेंगे साथ मरेंगे साथ मरेंगे सोचा था कि हम ऐसे ही मिल जूल कर रहेंगे लेकिन इस तरह सिख नीचर करके हम लोग फिर अलग हो गए ये क्या पहले तो मिल जूल कर रहेंगे बोला और अगले दिन ही साइन करके सीधे-सीधे अलग हो गए अच्छा इस बीच क्या हुआ था हुआ थिन पोटेंट टेंट पोटेंट वह अच्छा इनको अगता है सर्दी हो गए कंबल देना ना भाई कंबल की जरूद नहीं है जादा जी को दोरे पड़ेंगे अरे अरे अराम से अलो समलके कौन बोल रहा है अरे मैं परम हां परम बोलो अरे तुम किसे फोन पर बात कर क्या के अरे कर दो क्या जो भुआ अरे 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 अंदर लेक्षा आरा उन्हें होश आ गया है अच्छा दादा जी उस दिन बोलकर आप बेहोश हो गया है क्या हो तो उस दिन भी मुझे फीट्स आया थार में गिर गया था उसके बाद क्या हुआ मुझे कुछ पता नहीं अरे तो इनको उसी समय निकल लेना चाहिए था ना अब चल यासे असल मैं गाओं के जगड़ी की वज़े पता लगा नहीं होगी आप लोग यहां पर कैसे है तुम्हारे पापा को फोन आया था हलो मैं आपकी बहु का होने वाला पती बोल रहा हूं रॉंग नंबर ब्लडी फूल हेलो कभी दस भिखारी को एक साथ खाना खिलाया तुमने जो फोन फट से कट कर रहे हो प्री है क्या तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है यार प्रॉब्लम मेरी नहीं आपके बेटे की है वो इससे प्यार करता है मैं उससे शादी करने वाला हूं यह जानकर उसे बहुत बैड हो रहा है कल से सैड फील भी होगा और परसो मैड फील होगा तुम डैड हो इसलिए उससे समहाल लो उसने आपको फोन क्यूं किया था अब यह हमें क्या पता तुम्हारा फोन स्विच्ट ओफ आ रहा था तुमने फिर से क्या आफ़ाद खड़ी कर दी यह जानने के लिए हम आ गए एक मिनिट हाँ तुम्हारे फोन पächst कर रहा था सोने से नी मेंतल मेरे पापा को फोन क्यूं किया था सिम्पल दोस्त तोने मेरा फोन कटुक किया मेरे दिल को बुरा लगा इस इलिटर डैड को फोन किया मेरे पापा का नमबर तुझे कहां से मिला और तेरा पापा कहीं का राश्ट पती है क्या फागलो जैसी बात करता है रिवेंज के लिए को लॉजिक नहीं होता को ब्रदर अब तेरी प्रॉब्लम क्या है जब सिब इस गिडिंग टू यूओ लेजी देखते हैं किसमें कितना है डम काउंड डॉण बिगिन सांबर या दंबियानी शंकर या राजा मॉली हुआ क्या था सुन बेटा हमें ना ये गाउं चाहिए और ना ही वो लड़की हमारे साथ चलना बेटा ये बात आपको कहनी चाहिए खुशी से रहने वाले लड़के को यहां भेज़ दिया अगर कुछ हो जाता तो मा क्या मैं कभी भी किसी लड़की के पीछे भागा क्या कभी किसी से बात की लेकिन उसे देखने के बाद मेरा मन सीधे उस पर आ गया अक्सर मैं जगड़ा जगड़ा करता था लेकिन अब मैं जगड़ों से बहुत दूर रहना चाहता हूं मा तो सुचिए मुझे लड़की के लिए मना किया था तब यह माना था क्या अब इसे प्यार करने से मना करेंगे तब मान पाएगा मेरी बात तो सुनिए इसे कुछ भी नहीं होगा कि जाओ बेटा तुम अपना काम करो हम उस लड़की को हैदराबाद लेकर जाएंगे थैंक्स पिता जी कि यह अची है ना सही का यह अरे सुन तुन्हें कुछ खाया या नहीं खाया कुछ दिर पहले ही के रहा खाया था थे खाखाके मोटी हुई जा रही है डूप कड़ कहीं कि हरो जितने योग मरते हैं पता नहीं यह बुढ़िया कब मरेगी ठरकी कहीं कि कि यह बात क्या है बता दो एक बार उसे मिलना चाहती हुं यार बाहर नहीं जाने दें रहे हैं कैसे मिलेगी अंकल अंकल यह रही है अंकल कार्ट प्रिंट्स हो गये हैं सेंटीमेंट की मुताबिक सेकेंड कार्ड आपको देने आया हूं पर सेकेंड कार्ड क्यों तो जल्दी हल्दी लगा कर दे दो ना सम्धी जी को मिल गई हल्दी एक मिनिट पूरे चेहरे पर हल्दी जूला यहां पर बांती है आप शादी में जरूर आईएगा सीरियसली क्या लोग है बेटा टी या कॉफी आपकी बेटी मतलब यह कहना चाहरा है कि आपकी बेटी और मेरा बेटा जॉइंट ली कार्ट डिस्रिबूट करेंगे क्यों है लाए डैडी मेरे सर में दर्द है मैं कहीं नहीं जाओंगी मां तुम्हें बोल रहा हूं जाके उसे तयार करो वैसे आप लोग कहां जा रहे हैं अकड़ बकड़ मतलब तुम इनकी बेटी को लेके जा रहे हैं तो बताना तो जरूरी है न अच्छा उसके कॉलेज में कॉलेज में नहीं भेजोगे वह सर में दर्द है ना और बर्गत के साइस की सहली भी है कथा कहीं कब अब फ्रेम में आ गई हो तो साथ ही चलो आओ जो सलह देनी थी वो देदी है ना यहीं की इसके साथ शारी कैसे करोगी एक बार तो सोच लो लाइफ में कॉम्प्रोमाइज करना चाहिए ऐसी बखवासी सलाह देने के लिए तुम जैसी बेस्ट्रण बनी होती है मैंने कोई सलाह नहीं दी से पता है तुखाने के अलावा और कोई सलाह दे ही नहीं सकती मुझे पता चल गया है कि लड़की बहुत खुबसरत है ना जी बगल में एक बफैलो भी तो है हलो जो एक है इलो ब्रो तेरी लवर मेरी वाहीश बनने वाली इस बास से मुझे बहुत खुशी हो रही है इसलिए तू चार्ड देने में तुझे ही आया हूं घर लो शादी काड तु इसा प्लास्टीक काड़ प्रिंट करवाये नहीं टवा भी नहीं तुस्ट को मार सा मोशनलकी जाता हूं लेकिन असे टाइम पर तु चैन पनिकी समझ गया ना बेटा तुझे मेरे सर की कसम है फिल्मों में सारी मां यही डायलोग मारती है आप भी मारी है ना मारी है तुमसे दो मिनिट बात करनी है हरी तुमसे ही टू मिनिट बात करना चाहती है जा जो कुछ बोलना आज ही बोल देना समझा नेक्स टाइम ऐसा मौका नहीं दूँगा मेरा कार्ड फाड़ेगा तुट्राइ कर ले वो लड़की मेरे बेटे के साथ ही जाएगी इतना कॉन्फिडेंस है बेटे पर विश्वास को इस बॉटल में डाल कर दिखाई है इसलिए मेरे सामने ये फाल्तु डालोग मत मारा करो अंगल किसी अनबढ़ गवार के सामने मारना मेरे सामने नहीं क्यों इस बत्तमीज के मूह लग रहे है आप भी लिप लॉक कर लेते हैं गुद टाइमिंग है तेरा बैड टाइम आ तुम्हारे पगेर में नहीं जीज़कती और अपने पापा को छोड़कर भी नहीं जा सकती अरे पापरे कले यह मिल रहा और शादी मेरी होगी इस लड़की से तो इसको बहुत बुरा लगेगा कितना मज़ा आईगा है ना अंकल मौके पर चौका मारूंगा मैं तो गलती से इंसानों में पैदा हो गया है रहे लव यू अंकल हरी मौके बस्तों चाहिए अज़े अटे के लिए आपकी कार चाहिए है किस दे दो अरे मैंने कीस देने के लिए कहा था किस नहीं ओ सॉरी सर देख रहा हूं जब से आया है तुम बहुत बदल गई हो नो डाउट अरे उत्रो उत्रो जल्दी उत्रो पता नहीं क्या क्या करना पड़ेगा बाबुराव सेर ये बुडे लोग यहां क्यों आए है सब देखने से नहीं लगता कि आये हैं या उठा के लाए गये हैं क्या कह रहे हो चड़ी मर्सा ने तू भी अपने गाहों से गाया अरे बंदर कहीं के मैं पापड को देखने आई थी कि कहीं का उवे ना ले जाए और तू वहां से मुझे उठा कर ले करा गया अगर ये बात मेरे बेटे को बदा चल गई ना तो वो तुम सब लोगों का गला काट कर रखतेगा हां गला कोई दूसरा रास्ता नहीं था मेरे पास एक जमाने में जब सब लोग एक साथ रहते थे आज इतने अलग की हो गए बताईए ये पूछने वाला तू कौन होता है उठा के लाया है तो कुछ भी पूछेगा हम बताएंगे क्या एक बार जहां थूख दिया ना उसकी बात ज राट देता अपनी बेहन की शकल देखकर छोड़ दिया तुम चुप रहो ज्यादा बखवास मत करो हमने जो भी किया है सोच समझ कर किया है हमसे अपनी तुलना मत करो अरे ओ स्वामी साथ में हमने जंद नहीं लिया तो क्या साथ में हम पले बढ़े तो है ना मेरे बाई इ भाईया भाईया कहकर आखरी वक्त में तुभाराई नाम ले रही थी वह कहां से आया यह पता नहीं दो गाओं को मिलाना चाहता है जो पता है बता दो लेकिन यहां भी लड़ाई कर रहा हूं देखो बेटा मैं बताता हूं सब कुछ यह जो बात है वो सन 1978 की है दादा जी उतना टाइम नहीं है हम साथ मिलकर रहेंगे साथ ही उपर जाएंगे समझ गया ना साथ जिएंगे साथ मरेंगे उसकिन सरकार के आदमियों को वापस भेज देने के बाद सब लोग खुशी में दावत कर रहे थे सब लोग मिलके आपस में खाओ हम साथ जिएंगे साथ मरेंगे मरेंगे बिलकुल नहीं हम साथ में रहेंगे हाँ हाँ हमें कोई अलग नहीं कर सकता है उसके बाद अंदर क्या हुआ पता नहीं अंदर तो दोनों गए थे गले में हाट डालकर पर बाहर आये तो दोनों खूण अब है इस ते तो वालों के विश्वास मत करना गाट डालो सब्सक्राइब अब तक जो लोग भाईयों की तरह रहते आ रहे थे वो अब दुश्मन बन गए थे तोनों के बीच में एक धिवार खड़ी हो गई थी दरार पड़ गया उन रिष्टों में तब भी एक दूसरी कुमारा आप भी मार रहे हैं उस रूम में हुआ क्या था ददाजी उस दिन उन दुनों के बीच उस रूम में क्या हुआ था कोई भी नहीं है जो इस बात को बता सकता हो चलो रहे हैं अरे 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 सार इन लोगों को छोड़ कर तुम कहां जा रहे हैं आप भी इनको छोड़ दो रेखा किस किस मागा तो किस दे रही हो हालो कार्तिका गाओं के जगड़ की वज़े ही पता नहीं चल पा रही है और तुमारे घरवालों को समझाने का वक्त नहीं है तुम चलियाओ मेरे पास हाड़ी तुम्हें मेरी सिच्वेशन समझ में नहीं आ रही है मैं तुम्हारे साथ चली गई तो सब लोग मेरे पापा को ताने मारेंगे मेरी फैमली तो जीते जी मर ही जाएगी ऐसा कुछ नहीं होगा तुम सिर्फ हां बोलो मैं अभी आकर तुम ही ले जाओंगा तुम्ह बेटा इस गाउं के बारे में बेटा मेरा बेटा रो क्यों रहा है चलो बेटा मारो पापा को मारो हासो तो बेटा पॉसी नहीं यह रही है पापा ए तुझे मैंने आज तक कभी हारते हुए नहीं देखा है बेटा आज भी तुन नहीं हारेगा इस गाउं के जगड़े के बारे में जानने के लिए मैंने रिवेनियू रिकॉर्ड की चान्मिन की यह देख यह इंफॉर्मेशन मिलिये मुझे सन 1978 में दोनों जमिंदारों की जमीन का एक बड़ा हिस्सा एक ही आदमी के नाम से ट्रांस्फर हुआ देखना एब को, एब कोẹण candy से लिए, एदा है. एद इड़ा, एदूड़ा, हेद एदुजगा की फी जिव डिए एवरा एद एद? कर दोम नमस्ते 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 वह जो तेलगु गाह वाला लड़का है ना वो सरपनजी के घर में घुच गया है और हम सब को बहुत मारा है वो लड़का घुस्ते में आके कहीं सरपनजी को मार ना दे अब जल्दी से आ चालिए वह कॉलेज वाला लड़का है ना वो घुस्ते में सरपनजी के रूम में चला गया है पता नहीं क्या करेगा मुझे तो बहुत इंटर ने कर रहे है भाई अब दे बूड़े ना टाइम है ना पेशन्स है मैं जो पूछना उसका सही सही जवाब देना गलत जवाब देगा तेरा सर फोड़ दूगा और वो भी अभी के अभी यहां के जमीदारों के आधी जायदा तेरे नाम पे क्यों है जो गले में हाथ डाल कर अंदर गए थे वह खून से लत्मत भार के से आगए असल में रूम में क्या हुआ था बता बताता है यह तेरा सर फोड़ दूँ मैं बताता हूं बताता हूं बताता हूं करना को मंगल सूत्र पहनाए मंगलम भगवान विश्डू मंगलम गरुन अद्वया मंगलम पुल लीकाशा मंगलाय तनुआ है यह सब कैसे हूआ बताता है यह तेरा सर फोड़ दूँ मैं बताता हूं मैं बताता हूं मैं कि उस दिन आओ दोस्त आजाओ आज बहुत ही खुशी का दिन है यह मेरी तरफ से तुम्हें जो भी चीज़ें पसंद हैं वह सब यहां पर मौजूद हैं दायना अरे मेरे दोस्त दिल हो तो तेरे जैसा मेरे दिल के अंदर जो रूप बसा था उस दायना को लेके तु बिटेंस से आया दायना तेरी नहीं डायना मेरी है दोस्त वाटर यू टोकिंग वह मेरी गल्फ्रेंड है अरे अंग्रीस लूग बटवारा करके चले गए लेकिन इसे मुझे देखे गए यह कैसी बाते कर रहा है तुम्हें यह पांच साल से छे मैने मेरे पास रहती है और छे मैने लंडन म पहाडी उपर मेरा बंगला है अरे पागलोग अगया क्या्या लंडन तो इसी बंगले का नाम है मैंग्थ चोली कि बहने और शेमने मेरे साथ यह तो धोगा नहीं है जिसे जो समझना है समझे वह मेरी है और मेरी ही रहेगी ब्लैक अब वाइड कॉम्बिनेशन एकतम पराबर है वह मेरी है और मुझे ही चाहिए मोटु आमायगाद चुप नहीं ही और मेरी रहेगी तुम यहां क्या कर रहे हो देखो गोरी को मुद्धु को कितने प्यार से मुद्धु बुला रही है तुम्हारे देश में होता होगा यहां नहीं होता अगर यह गलत है तो तुम लोग यहां क्या कर रहे हो अरे बाफ्रे यह बात करने का टाइम नहीं है यह मेरी है डायना मतला आउरत के लिए एक दूसरे को मारा आरे आउरतों के लिए कितने ये दोए है उसमें से ये भी एक है ये बात आपको कैसे पता चली वहां एक फ्रेम में पहले एक बच्चा था लेकिन वो तो एक अंग्रेज है ना अरे गाउं की धूपी ऐसी है तुझे क्या पता मैच हो गया बस अच्छा तुम जमीदार कैसे बन गए अरे उनके पास बहुत सारी जाइदा थी ना तो मेरी मम्मी ने एक से 500 ले ले दूसरे से 500 ले ले और मेरे नाम कर दी टोटल जमीन हो गई एक हजार एकर और वो एक हजार एकर पाके में जमीदार बन गया पहले बता देते तो गाउं का जगड़ा खत्म हो जाता मेरी मम्मी ऐसी थी मैं कैसे बता सकता है कि प्रोफाइल निकालो कि प्रोफाइल निक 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 तुम्हारे दादाओं ने परसनल जगड़े को तेलगो और तमिल जगड़े में बदल दिया अगर ये गाहँवालों को पता चला तो पूरा गाहँव एक तरफ और तुम दोनों का परिवार एक तरफ हो जाएगा अब कोई आप्शन नहीं है तुम दोनों एक हो जाओ और आप मुझे अपना दमाद बना दो केशा जो चलेगे उनके लिए जखरने से क्या फाइदा या तो माफी मांग या ये गाहँव छोड़ कर जा अरे मुथू तुझे इससे अच्छा दमाद और कहीं नहीं मिल सकता तुमारी जगे कोई और लीडर होगा हमें पता है हमें क्या करना है धोके बास तुझे छोड़ूंगा नहीं जहां हमारे दादाओं ने जान ली थी हम वहीं पर जबान दे रहें आज के बाद हमारे बीच कोई जगड़ा नहीं होगा और इस गवाह के तौर पे मैं अपनी बेटी की शादी इस तेलगुवाले से करवा रहा हूं साथ जीएंगे साथ मरेंगे साथ जीएंगे साथ मरेंगे साथ मरेंगे सनों जी हैं देखा मेरे अडिया ने कैसे काम किया मैंने इसे जगड़ा करने के लिए जगड़ा करने वाले गाउं में बेज़ा था लेकिन इसने दो दुश्मन गाउं को मिला कर एक कर दिया क्या समझती हो हम हम हमारी जायदाद पर कबजा करके तो हम पर राज कर रहा था शादी हो जाने तो फिर बताता हूं देखो हम लोग एक दुश्य का राज नहीं खोल सकते हैं अगर हम मेंसे किसी का भी राज खुला तो गाउवाले उसे धक्के मार के निकाल देंगे इस उम्र में शोभा नहीं देगा सो जो चल रहा है उससे कंटिन्यू रहने दू अच्छा सुनो वो रिवेंज मैं की क्या किट्नापिंग के बाद तो दादी पूरी तरह बदल गई है कि उसकी फिक्रें मत करो मैं देख लूँगी कमाल हो गया यार पापा पापा बहुत मुश्किल हो रही है मुरत बदलना ही पड़ेगा उसकी कोई जरूत नहीं लड़की वालोंने दूला ही बदल दी अरे क्या बखवास कर रहें पापा लड़के को मोशन होगा तो मुरत को बदले ना की दूले को बदलेंगी समझे ना अब खेलना ही पड़ेगा तो चलो चलो आजा आजा आजाओ झाल झाल